Hello everyone, welcome to Kavita Higher Edu.Classes. Kavita Higher Edu.Classes में आपका बहुत बहुत स्वागत है। गाइज, एक न्यू PhD admission notification से रिलेटेड ये वीडियो है जो कि एक State University से आई है। इसकी स्टार्टिंग डेट 1 मई है और लास्ट डेट 15 मई है। इसके एंट्रेंस एग्जाम और इंटरव्यू दोनों आपके 26 जून को होंगे। नेट, जेआरएफ, एमफिल और ओनली पीजी स्टूडेंट सभी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। एडमिशन के लिए दो प्रोसेस हैं। फर्स्ट है आपका एग्जेम्प्टेड कैटेगरी, जो कि नेट, जेआरएफ, एमफिल स्टूडेंट होंगे वो इसमें एग्जेम्प्टेड रहेंगे एंट्रेंस एग्जाम से। और दूसरा है आपका एंट्रेंस एग्जाम के थ्रू। जो एंट्रेंस एग्जाम के थ्रू जाएंगे वो पहले एंट्रेंस एग्जाम को क्वालिफाई करेंगे, उसको 50% मार्क्स ला के क्वालिफाई होंगे, फिर उनको इंटरव्यू के लिए सिलेक्टेड होंगे। और जो नेट जेआरएफ होंगे वो डायरेक्ट इंटरव्यू के लिए उन्हें कॉल आएगा। तो ऑल ब्रीफ इंफॉर्मेशन इस वीडियो में आपको मिलेगी, आप लास्ट तक बने रहें। ऑल अवेलेबल इंफॉर्मेशन इस वीडियो में आपके साथ शेयर की जाएगी। गाइज, इस तरह की इन्फॉर्मेशन अगर आप चाहते हैं PhD admission notification and assistant professor recruitment से रिलेटेड अपडेट इस चैनल पर आपको मिल जाएंगे। साथ ही एजुकेशन सब्जेक्ट से यूजीसी नेट, सेट और PhD entrance exam की प्रिपरेशन अगर आप कर रहे हैं तो इस चैनल से आपको, इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें। और अगर आप अदर सब्जेक्ट से PhD admission की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप रिसर्च मेथोडोलॉजी की प्रिपरेशन इस चैनल से कर सकते हैं। तो अभी इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल बटन को प्रेस कर दें ताकि जब भी मैं कोई वीडियो डालूं, आपके साथ कोई भी नोटिफिकेशन को शेयर करूं तो उसकी इमीडिएट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। गाइस, सबसे पहले मैं शेड्यूल को आपके साथ शेयर कर रही हूँ। ये शेड्यूल दी हुई है, available of application form and brochure in the university website 1/5 से 15/5 तक, 1 मई से 15 मई तक आपको एप्लीकेशन फॉर्म मिलेंगे। Last date of receiving the hard copy in the university counter और बाय पोस्ट, ये आपको 15 मई है। 15 मई को 1 पीएम तक आप इसकी, आपकी जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो काउंटर तक मिल जानी चाहिए। ये आप बाय पोस्ट भी कर सकते हैं और बाय पर्सन भी कर सकते हैं। एंट्रेंस एग्जाम और इंटरव्यू की डेट 26 जून को है और एंट्रेंस एग्जाम पहले आपका 10 AM से 11:30 AM तक एंट्रेंस एग्जाम होंगे 26 को, और रिजल्ट जो है 26 को ही 2 PM में मिल जाएंगे। जो स्टूडेंट एंट्रेंस एग्जाम के, के थ्रू जाएंगे वो पहले 26 को 10 AM से 11:30 AM तक एंट्रेंस एग्जाम देंगे और उनके रिजल्ट जो है उनका 2 PM तक आ जाएंगे।
Then after 2:30 PM से उनके इंटरव्यू स्टार्ट होंगे। और वे स्टूडेंट जो कि एग्जेम्प्टेड एग्जेम्प्टेड कैटेगरी के होंगे और जिन्हें एंट्रेंस एग्जाम नहीं देना है, उनके इंटरव्यू 11:30 AM से स्टार्ट रहेंगे। Date of submission of final merit list ये 29 जून को है, 29 को आपके रिजल्ट आ जाएंगे। और date of admission 4 July and commencement of classes वो 5 जुलाई से है। तो इस तरह से इसकी डेट शीट है। डिपार्टमेंट को देख लें, टोटल 15 डिपार्टमेंट में PhD admission होने हैं। फर्स्ट है आपका एंथ्रोपोलॉजी जिसमें कि 3 सीट है, बायो बायोटेक्नोलॉजी इसमें 2 सीट है, chemistry 1, commerce 2, computer science 3, economics 2, education में 4, इंग्लिश में 2, geography 3, history 2, mathematics 4, physics में 7, पॉलिटिकल साइंस 2, साइकोलॉजी 2 एंड संस्कृत में 2 सीट है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया देख लें। Candidate for admission into the PhD program shall successfully completed master degree concerned subject with at least 55%, जो कि यूजीसी के नॉर्म के अकॉर्डिंग है। और जो रिजर्वेशन में है SC, ST, OBC, different abled, economically weaker section, इनको 55% जो है इनका रिलैक्सेशन है। ये 50% इनकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया हुई मास्टर डिग्री की। Then candidate who have qualified NET, SLET, GATE, JST, DBT, inspired, ये सारे को एग्जेम्प्टेड रहेंगे एंट्रेंस एग्जाम से। इसमें एमफिल क्लियर स्टूडेंट भी एंट्रेंस एग्जाम से एग्जेम्प्टेड रहेंगे और उनकी क्वालिफाइंग मार्क्स जो है वो एटलीस्ट 55% होनी चाहिए अनरिजर्व वाले को, और रिजर्व वाले के लिए 5% रिलैक्सेशन है, 55 टू 50%। 50% जो है एमफिल वाले एससी, एसटी, डिफरेंट एबल्ड और ईडब्ल्यूएस वाले स्टूडेंट को 50% इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है एमफिल के लिए। Mode of obtaining application form. Candidate should download the application form from the university website and submit the filled in form with original bank draft 1500 और drawn in the favor of. इस फेवर पे आपको 1500 की ओरिजिनल बैंक ड्राफ्ट लगेगी और इसमें सारे डॉक्यूमेंट के साथ आपको वेबसाइट पर दी हुई एड्रेस पर आपको सेंड करना है, University के एड्रेस पर। आप इसको पोस्ट के द्वारा भी कर सकते हैं, आप बाय पर्सन भी कर सकते हैं, यानी कि इसमें आपकी ऑफलाइन एप्लीकेशन फॉर्म जाएगी। और ये लिंक वेबसाइट की दी हुई है, University की वेबसाइट दी हुई है यहाँ पर, और इसको मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप वहां से इसको ले सकते हैं। The application duly filled in along with along required document should reach the undersigned on or before 15 May up to 1 PM either post or in, in person. Post के थ्रू भी कर सकते हैं और बाय हैंड टू हैंड भी कर सकते हैं। इंटरव्यू के लिए 50% इसकी क्वालिफाइंग मार्क्स है, जो एग्जाम आपके 26 को होने हैं, ये पहले बताए। और entrance test will be consist of multiple choice question, two part. Part A comprise 50% question of research aptitude and part B concern subject से 50% क्वेश्चन उससे रहेंगे। और जो सिलेबस होंगे वो पीजी कोर्स के होंगे, syllabus of concern PG courses जो कि gmuniversity की होगी। Students who have qualified NET SET, ये सारे डायरेक्ट इंटरव्यू के लिए मेरिट लिस्ट में जाएंगे। ये कुछ रिजर्वेशन इसमें दी हुई है, इसको देख लेंगे। एससी एसटी के लिए, पीएच के लिए the reserve seat are not interchange between SC and ST, इसको आप देख लेंगे। Document to be submitted with the application form, form के साथ में self certificate copies of the following document चाहिए। Marksheet and certificate of all examination starting from HSC, CLC and conduct certificate from the institution last appeared, caste certificate from the completed authority, certificate in support of NET SET, ये जो आप जिसके लिए एग्जेम्प्टेड होंगे उनके certificate. In service candidate will have to submit NOC, admit card for the entrance test with photograph and two passport size photo, one in one application form and one is admit card. और document require at the time of admission, ये एडमिशन के टाइम की ही बात है, उस टाइम में आपको लगेंगे। एप्लीकेशन फॉर्म के टाइम में आपको ये सारी चीज़ें लगेंगी। इन सबको एप्लीकेशन फॉर्म के को फिल करके उसमें इंक्लोजर करके आपको सेंड करने हैं। ये यूनिवर्सिटी है gangadhar meher university, Odisha की, Sambalpur में है ये, और ये काफ़ी अच्छी यूनिवर्सिटी है। अगर आप एलिजिबल हैं तो ज़रूर अप्लाई करें। आई होप मैंने सारी चीज़ें क्लियर की है। फिर भी अगर आपकी कोई क्वेरी हो तो कमेंट बॉक्स में पूछ लेंगे।